नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Credence tutorials में। दोस्तों, आज हम देखेंगे RO/ARO से रिलेटेड हिंदी को। जो भी हिंदी पूछी जाती है RO/ARO में 60 नंबर की पूछी जाती है, 60 नंबर की, और क्वेश्चन भी 60 होते हैं, ठीक है। और सिलेबस में क्या-क्या पूछा जाता है वो मैं आपको बता देता हूँ। जो टॉपिक पूछे जाते हैं, शब्द विलोम, इसके 10 क्वेश्चन आते हैं। वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि, इसके भी 10 मार्क्स के 10 क्वेश्चन आते हैं। अनेक शब्दों के स्थान पे एक शब्द, अनेकार्थी शब्द बोलते हैं, अनेक शब्दों के स्थान पे एक शब्द, ठीक, इसके भी 10 क्वेश्चन आते हैं। तद्भव एवं तत्सम, ठीक है, इसके भी 10 क्वेश्चन। विशेषण एवं विशेष्य, विशेष, इसके भी 10 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और पर्यायवाची 10 क्वेश्चन। तो आपके पास टॉपिक कितने हो गए? 6 टॉपिक हो गए, 1 2 ये 4 नंबर और ये 5 नंबर, ये 6। तो आपको 10 क्वेश्चन, हर टॉपिक से 10 क्वेश्चन आते हैं, 10-10 मार्क के, तो 60 मार्क्स का ये हिंदी का पेपर होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। विशेषण और विशेष्य, ठीक है। विशेषण की परिभाषा देख लीजिए क्या होती है, परिभाषा भी कभी कभार पूछ लेते हैं। जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम के गुण, दोष, संख्या, परिमाण अथवा अवस्था आदि का बोध कराते हो, ठीक है। जो भी शब्द हो, जो स-, जो भी शब्द या वो संज्ञा हो, हो सकता है या सर्वनाम हो सकता है, ठीक है, उनके गुण, दोष, संख्या, परिमाण अथवा अवस्था आदि का बोध कराते हैं, विशेषण कहलाते हैं। जैसे वीर पुरुष, पुरुष कैसा है? वीर, तो वीर क्या हो गया है? उसकी विशेषता हो गई।
ठीक है, तो वो क्या हो गया? गुण हो गया ना उसका, वीर पुरुष। आलसी लड़का, उसका दोष हो गया। पाँच सेब, पाँच सेब संख्या संख्या बोधक, संख्या को बता रहा है। दो मीटर कपड़ा, तो दो मीटर कपड़ा क्या है? परिमाण हो गया। ठीक है, और अवस्था, छोटा बालक, उसकी अवस्था कैसी है? छोटी। <clears throat> तो ये इनके गुण, दोष, संख्या, परिमाण अथवा अवस्था का बोध कराते हैं, तो वो विशेषण कहलाते हैं। ठीक है, तो वीर पुरुष, आलसी लड़का, पाँच सेब, दो मीटर कपड़ा, छोटा बालक, इनमें वीर, आलसी, पाँच, दो मीटर कपड़ा, छोटा शब्द क्रमशः गुण, दोष, संख्या, परिमाण एवं अवस्था से संबंधित विशेषताएँ बता रहे हैं। ठीक है, तो विशेषण शब्द वो होते हैं जो किसी संज्ञा व सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। ठीक है, तो संज्ञा व सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? विशेषण। और वहीं विशेष क्या होता है वो भी देख लेते हैं। जिस संज्ञा व सर्वनाम की विशेषता बताई जा रही है, अब जिसकी विशेषता बताई जा रही थी वो विशेष हो गया। जैसे पुरुष कैसा था? वीर। वीर क्या था? विशेषण। और पुरुष क्या यहाँ पे क्या होगा? विशेष से। ठीक है, विशेष से यहाँ पे क्या हो जाएगा? पुरुष। विशेषण प्रायः विशेष से पहले ही आते हैं, तो ये की नोट है। विशेषण प्रायः विशेष से पहले ही आते हैं। जैसे मुझे मीठे बिस्किट अच्छे लगते हैं, तो बिस्किट क्या हो गया यहाँ पे? विशेष हो गया, और मीठा क्या हो गया? उसकी विशेषता हो गई। तो विशेषता जो होती है वो विशेषण कहलाती है, और जो जिसकी विशेषता बताई जा रही है उसे विशेष कहते हैं। और विशेष से पहले विशेषण आ रहा है, ये भी आपका पॉइंट क्लियर हो गया। सड़क पर काली घोड़ी भाग रही थी। सड़क पर कैसी घोड़ी भाग रही थी? काली। काली क्या हो गई? उसकी विशेषता हो गई, और घोड़ी यहाँ पे विशेष हो गया। विशेष क्या हो गई? घोड़ी, और काली यहाँ पे उसकी विशेषता है, तो वो विशेषण हो गया। बाजार से एक किलो चावल लाओ। बाजार से एक किलो चावल, तो परिमाण बोधक हो गया। चावल क्या हो गया यहाँ पे? विशेष से।
ठीक है, कभी-कभी विशेषण, कभी-कभी विशेषण विशेष के बाद ही प्रयुक्त होते हैं। ठीक, जैसे देख लेते हैं, लड़का बुद्धिमान है, आम मीठे हैं। तो अभी क्या था, वीर पुरुष, वीर पहले आ रहा था और पुरुष बाद में आ रहा था। विशेषता पहले आ रही थी, पुरुष की, पुरुष जो विशेष था तो विशेषण पहले आ रहा था। अब यहाँ कभी कभार क्या होता है, विशेषण विशेष के बाद भी प्रयुक्त होते हैं। जैसे लड़का बुद्धिमान है, आम मीठे हैं। अब विशेषण के भेद देख लेते हैं कितने प्रकार के होते हैं विशेषण। विशेषण प्रायः चार प्रकार के होते हैं, गुणवाचक, परिमाणवाचक, संख्यावाचक और सार्वनामिक या संकेतवाचक। तो चार प्रकार कौन कौन से हैं? गुणवाचक, परिमाणवाचक, संख्या और सार्वनामिक। सार्वनामिक या संकेतवाचक। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, गुणवाचक विशेषण। तो गुणवाचक विशेषण क्या होता है वो भी देखते हैं। संज्ञा व सर्वनाम के किसी भी गुण से संबंधित विशेषता का बोध कराने वाले शब्दों को गुणवाचक विशेषण कहते हैं। जो भी संज्ञा या सर्वनाम की गुण से संबंधित, गुण से संबंधित विशेषता हो, ठीक है, संज्ञा व सर्वनाम के गुण से संबंधित विशेषता कराने वाले शब्दों को गुणवाचक विशेषण कहते हैं। ठीक है, गुणवाचक विशेषण कहते हैं। तो संज्ञा व सर्वनाम के गुण से संबंधित विशेषता बताने वाले शब्दों को गुणवाचक विशेषण कहते हैं। ठीक है, यहाँ तक किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। जैसे हमारे घर में सफेद गाय, गाय कैसी है? गाय तो है मगर वो सफेद है, तो ये उसका गुण हो गया। गुणवाचक विशेषण में गुण शब्द का प्रयोग गुण, दिशा, दशा, स्वाद, रंग, काल एवं स्थान आदि के लिए होता है। ठीक है, गुण किस टाइप की हो सकती है? उसके गुण हो सकता है पॉजिटिव, निगेटिव भी हो सकता है। दिशा, उसकी दशा, स्वाद कैसा है, रंग कैसा है, काल कैसा है, समय बोलते हैं, और स्थान कैसा है आदि की जो विशेषता बताएँ वो गुणवाचक विशेषण कहते हैं।
जैसे गुण में देख लेते हैं कौन सा है, अच्छा, बुरा, कठिन, सरल, सच्चा, झूठा और दानी, दयालु, निर्दयी, ईमानदार आदि। ये सब इंसान के गुण या सर्वनाम या संज्ञा के गुण को बोध कराते हैं। अब दशा क्या होती है? नया, पुराना, रोगी, बीमार, फटा हुआ और स्वस्थ, उसकी दशा हो गई। वही दिशा देख लेते हैं। पश्चिमी, तो चारों दिशाएँ हो गई, पश्चिमी, उत्तरी, दक्षिणी और पूर्वी, पश्चिमोत्तर, पूर्वोत्तर आदि। ठीक है, तो उसकी दिशाएँ हो गई। स्वाद कैसा है? मीठा, खट्टा, नमकीन, कड़वा, तीखा, कसैला आदि। रंग किस टाइप का? काला, गोरा, नीला, पीला, चमकीला, सुनहरा आदि। काल कैसा है? प्राचीन काल, आधुनिक काल, ऐतिहासिक काल, पुराना। स्थान देख लेते हैं, भारतीय, विदेशी, चीनी, अमेरिकी, रूसी, रूसी और देशी आदि। ठीक है, देशी या ग्रामीण आदि। आकार देख लेते हैं, बड़ा, छोटा, लंबा, चौड़ा, तिकोना, चौकोर, ऊँचा इत्यादि। स्पर्श, कोमल स्पर्श, कठोर, चिकना, खुरदरा या नरम इत्यादि, ये स्पर्श में आ सकते हैं। गंध कैसी है? गंध गुणवाचक जो विशेषण है वो देख लेते हैं। खुशबूदार, बदबूदार, सौंधा, सुगंधित, गंधहीन आदि। अवस्था कैसी है? युवावस्था, बच्चा, तरुण, अधेड़, बूढ़ा आदि। तो ये सब आपके गुणवाचक विशेषण के प्रकार हो गए, गुणवाचक विशेषण के प्रकार हो गए। वही नेक्स्ट सेकंड देख लेते हैं, परिमाणवाचक विशेषण। ठीक है, गुणवाचक विशेषण, नेक्स्ट है परिमाणवाचक विशेषण। जो शब्द किसी वस्तु के परिमाण एवं माप तौल संबंधी विशेषता का बोध कराता हो उसका परिमाण या माप तौल, माप तौल संबंधी विशेषताओं का बोध कराता हो, परिमाणवाचक विशेषण कहलाता है। ठीक है, जैसे देख लेते हैं परिमाणवाचक विशेषण को दो भाग में बांटा गया है। अब परिमाणवाचक में एक अनिश्चित और एक निश्चित परिमाण।
ठीक है, निश्चित परिमाणवाचक वो शब्द होते हैं जिन विशेषण शब्दों में वस्तु की निश्चित मात्रा, ठीक है, वस्तु की निश्चित क्वांटिटी का ज्ञान होता है। जैसे सौ लीटर, सौ लीटर दूध हो गया, पाँच मीटर कपड़ा, पाँच मीटर क्या फिक्स पॉइंट है, डलिया भर अमरूद, एक डलिया, डलिया इतना साइज है तो वो परिमाणवाचक, डलिया भर अमरूद, तो इस डलिया में जितने अमरूद आते होंगे वो फिक्स है। अब वही अनिश्चित परिमाणवाचक देख लेते हैं, जिन विशेषण शब्दों से अनिश्चित मात्रा का ज्ञान हो, ठीक है, जिन विशेषण शब्दों से अनिश्चित मात्रा का ज्ञान हो उन्हें अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे थोड़ा जल, अब थोड़ा जल ग्लास है, इसमें जल कितना है, इतना भी हो सकता है, इतना भी हो सकता है, तो अनिश्चित है, फिक्स नहीं है, तो अनिश्चितता का बोध होता है। जैसे थोड़ा जल, इतना दूध इत्यादि। ठीक है, वही थर्ड थर्ड नंबर है संख्यावाचक विशेषण। वह विशेषण जो संज्ञा व सर्वनाम की संख्या का बोध कराते हो, ठीक है, संख्या का बोध कराने वाले विशेषण को संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। और संख्यावाचक विशेषण भी दो प्रकार के होते हैं, एक निश्चित संख्या, निश्चित संख्यावाचक, दूसरा अनिश्चित संख्यावाचक। ठीक है, तो दो प्रकार के संख्यावाचक विशेषण होते हैं, एक निश्चित संख्यावाचक, दूसरा अनिश्चित संख्यावाचक। अब निश्चित संख्यावाचक के पांच भेद हैं। निश्चित निश्चित संख्यावाचक के पांच भेद हैं, वन, टू, थ्री, फोर और फाइव। पहला है अंकबोधक, दूसरा क्रम, आवृत्ति, समूह और प्रत्येक बोधक। तो ये संख्यावाचक जो विशेषण है उसमें निश्चित संख्यावाचक विशेषण के पांच भेद हैं, अंकबोधक, क्रमबोधक, आवृत्तिबोधक, समूह और प्रत्येक। इसमें हर एक, हर एक व्यक्ति इस टाइप के। अब नेक्स्ट देखते हैं अंकबोधक। अंकबोधक विशेषण क्या होते हैं वो भी देखते हैं, जिससे अंक अथवा गिनती का ज्ञान हो, ठीक है, जिससे अंक अथवा गिनती का ज्ञान होता है वह अंकबोधक संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे एक, आधा, चौथाई, सवा दो। नेक्स्ट है क्रमबोधक। क्रमबोधक क्या होता है वो भी देख लेते हैं। जिन विशेषण से आगे पीछे के क्रम का बोध होता हो, जिन विशेषण से आगे पीछे के क्रम का बोध होता हो, ठीक है, क्रम का बोध होता हो, जैसे पहला, पांचवा, उन्नीसवां, ठीक है, पहला व्यक्ति, पांचवा क्रमबोधक, उन्नीसवां, ठीक है, इस टाइप के क्रमबोधक संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। आवृत्तिबोधक, थर्ड है आवृत्तिबोधक। जिन विशेषण से किसी संख्या के गुणन का पता चलता है, थ्री टाइम्स, दुगना, चौगुना, इकहरा और दोहरा। जिन विशेषण शब्दों से किसी संख्या के गुणन का पता चलता है वो आवृत्तिबोधक विशेषण कहलाते हैं, जैसे दुगुना, चौगुना, इकहरा, दोहरा आदि। अब समूहवाचक, समूह बोधक, संख्यावाचक विशेषण देख लेते हैं। जिन विशेषण से सामूहिक संख्या का बोध हो, ठीक है, जिन विशेषण से सामूहिक संख्या का बोध हो उन्हें समूहबोधक संख्यावाचक विशेषण कहते हैं, जैसे दोनों, चारों, पांचों, सातों इत्यादि। ठीक है, ये समूह का बोध कराते हैं। अब प्रत्येक बोधक में यह अनेक वस्तुओं में से हर एक का बोध कराता हो, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। हर एक का, प्रत्येक व्यक्ति, जैसे प्रत्येक व्यक्ति, हर एक नेता, एक एक अपराधी, हर दिन, प्रत्येक वर्ष, तो हर एक व्यक्ति का बोध कराने वाले शब्दों को प्रत्येक बोधक संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण क्या होते हैं। ठीक है, तो अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण भी देख लेते हैं। जिन विशेषण से विशेष की अनिश्चित संख्या का बोध होता हो, जिन विशेषण से विशेष की अनिश्चित संख्या का बोध होता हो, ठीक है, तो इसमें अनिश्चित संख्या का बोध जिस संज्ञा का होता हो उसे अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे कई, कुछ, अनेक, सैकड़ों, हजारों, बहुत सारे लोग, तो इसमें अनिश्चितता का बोध हो रहा है, निश्चित नहीं है।
नेक्स्ट है सार्वनामिक विशेषण या संकेतवाचक विशेषण। जो सर्वनाम जो सर्वनाम शब्द विशेषण के रूप में प्रयुक्त होते हैं, जो भी सर्वनाम शब्द हो विशेषण के रूप में प्रयुक्त होते हैं, उन्हें सार्वनामिक विशेषण कहा जाता है या संकेतवाचक या निर्देश सूचक विशेषण कहा जाता है। इनका दूसरा नाम है संकेतवाचक और निर्देश सूचक। ठीक है, निर्देश सूचक विशेषण। यह घर मोहन का है। यह घर, तो यह किसका घर है? मोहन का। कोई लड़का, कोई लड़का, लड़का कैसा है? कोई लड़का खेल रहा है। तुम्हारे घर में कौन लोग आए हैं? तो यहाँ पे सार्वनामिक विशेषण कौन है? यह मेरे साथी हैं। साथी किसके हैं? मेरे। या यहाँ पे सार्वनामिक विशेषण है। इस किताब को जरूर पढ़िए। उस घर में कौन रहता है? मुझे कहानी की कोई किताब खरीदनी है। ठीक है, तो इसमें सर्वनाम के रूप में जो विशेषण यूज हो रहा है उसे सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। अब प्रयोग के आधार पर विशेषण के भेद देख लेते हैं। ये बहुत पूछा जाता है। विशेष विशेषण और विधेय विशेषण। प्रयोग के आधार पर विशेषण को दो भागों में बांटा जाता है। दो भागों में बांटा जाता है। एक विशेष विशेषण, दूसरा है विधेय विशेषण। अब विशेष विशेषण क्या होता है वो देख लेते हैं। जब विशेषण पद विशेष पद के पूर्व आता है, जैसे गोरा आदमी, अब विशेषण शब्द पहले है तो उसे विशेष विशेषण कहते हैं। जो विशेषण पद विशेष पद के पूर्व आता हो उसे विशेष विशेषण कहलाता है। काला घोड़ा, चंचल लड़का, तो चंचल लड़का ये विशेष विशेषण है। वही विधेय विशेषण विशेष पद के पश्चात आने वाले विशेषण को विधेय विशेषण कहते हैं। तो विशेष पद के पश्चात आने वाले विशेषण को विधेय विशेषण कहते हैं। जैसे घोड़ा काला है, राधा नाटी है, ठीक है, तो नाटी राधा के बाद आ रहा है, तो ये विधेय विशेषण हो गया। मेरी गाय सीधी है, गाय जो है वो सीधी है, तो सीधी क्या है, इसकी विशेषता हो गई, विशेषण हो गया, और गाय क्या हो गई, विशेष्य हो गई। तो विधेय विशेषण और विशेष विशेषण में क्या डिफरेंस हो गया? विशेष विशेषण में जो विशेषण है, विशेषण के बाद विशेष्य आता है। अब विधेय विशेषण में विशेष के बाद विशेषण आता है। तो इसमें विशेष से पहले विशेषण आता है, इसमें विशेषण विशेष के बाद विशेषण आता है। अब प्रविशेषण किसे कहते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये पूछा गया है। प्रविशेषण विशेषण की विशेषता बताने वाले विशेषण को, अब विशेषण की भी विशेषता बताने वाले विशेषण को प्रविशेषण कहते हैं। अब देख लेते हैं प्रविशेषण। प्रविशेषण क्या करता है? विशेषण की भी विशेषता बताता है, ठीक है, विशेषण की विशेषता बताता है। अब विशेषण की विशेषता बताने वाले विशेषण को प्रविशेषण कहते हैं। अब कोई भी विशेषण है उसकी विशेषता बताने वाले विशेषण को प्रविशेषण कहते हैं। अब इसमें देखते हैं, शिवाजी, शिवाजी बड़े साहसी थे, तो साहसी कितने थे? बड़े साहसी थे, तो साहसी की भी विशेषता बता रहा है वो बड़े, ठीक है, तो उसे प्रविशेषण कहते हैं। मनोज तेज विद्यार्थी है, मनोज कितना है? बहुत तेज विद्यार्थी है, ठीक है, तो मनोज बहुत तेज विद्यार्थी है, तेज को भी और जोर दे रहा है, तो वो प्रविशेषण हो गया। नीतू सुंदर लड़की है, नीतू सुंदर लड़की तो है मगर अति सुंदर लड़की है, तो यहाँ पे नीतू की विशेषता सुंदर है और सुंदर के बाद अति सुंदर भी है, तो वो प्रविशेषण हो गया। चलिए दोस्तों, आज की क्लास को यहीं समाप्त करेंगे और आशा करते हैं कि ये लेक्चर आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।